गुरुदेव और माँ गायत्री के चरणों में कोटि कोटि नमन। आप सभी को प्रणाम। कार्तिक का माह शुरू हो चुका है, इसलिए कार्तिक माह में दीपदान का बहुत महत्व होता है। इस दिन पवित्र नदियों में, मंदिरों में दीपदान किया जाता है। दीपदान करने के पीछे का सार ये है कि इससे घर में धन आता है। कार्तिक में लक्ष्मी जी के लिए दीपक जलाया जाता है और संकेत दिया जाता है कि अब जीवन से अंधकार दूर होकर प्रकाश देने की कृपा करें। कार्तिक माह में तुलसी की पूजा की जाती है और पत्ते खाए जाते हैं, इससे शरीर निरोग बनता है। तो इसीलिए कार्तिक माह में दान, पुण्य, दीपदान आदि करते रहें। gayatri ke siddh साधक butisiddh maharaj के बारे में आज हम जानेंगे। सृष्टि के आदिकालीन ऋषियों से लेकर आधुनिक संत महापुरुषों तक जिनने भी तपश्चर्या एवं योग साधना की है, उनने गायत्री को ही आधार रखा है। प्राचीन इतिहास पुराणों के पन्ने यदि पलटे जाएं तो ये तथ्य स्पष्ट हो जाएगा कि सभी प्रमुख ऋषि महर्षि गायत्री के आधार पर ही परम सिद्धि प्राप्त करते थे। वशिष्ठ, याज्ञवल्क्य, गौतम, अत्रि, विश्वामित्र, भारद्वाज आदि सप्त ऋषियों सहित समस्त ऋषि मनीषियों ने वेद माता की उपासना करके किस प्रकार दिव्य शक्तियां अर्जित की थीं और उसके द्वारा वे कितनी महान सफलताएं उपलब्ध कर सके थे, इतिहास वेत्ताओं से इनके चरित्र छिपे नहीं हैं। पिछले दिनों भी भारत भूमि में ऐसे अनेकों सिद्ध संत महात्मा हुए हैं जिन्होंने गायत्री महाशक्ति का आश्रय लेकर अपनी प्रतिभा को प्रकाशित किया और आत्मकल्याण तथा लोक मंगल के कार्यों में निरत रहकर महापुरुषों की श्रेणी में जा विराजे। उन्हीं में से एक गायत्री उपासक दिव्यात्मा बूटी सिंह जी महाराज हैं। alwar राज्य के एक अति सामान्य परिवार में जन्मे एक व्यक्ति ने अदृश्य की प्रेरणा से युवावस्था में घर बार छोड़कर संन्यास ले लिया और mathura आकर एक टीले पर रहने लगा। गायत्री उपासना में उसकी अभिरुचि तो बचपन से ही थी, पर यहाँ आकर माता में ऐसी लगन लगी कि उन्हीं की आराधना में निमग्न हो गया। यहीं पर उन्होंने कई प्रश्न किए और gayatri ki siddhi प्राप्त की। किशोरी रमन कॉलेज के पास स्थित जिस टीले पर वे रह रहे थे, वह स्थान आज gayatri teela के नाम से जाना जाता है। इसी टीले पर आज एक पंचमुखी कमलासन गायत्री माता की प्रतिमा भी प्रतिष्ठापित है।
बाबा बूटी सिंह इतने विख्यात थे कि उनके पास दर्शनार्थियों और मुलाकातियों का आना जाना हमेशा ही बना रहता था। उनका स्वभाव था कि वे किसी से कुछ मांगते नहीं थे, यहाँ तक कि उन्हें अपने भोजन की भी चिंता नहीं रहती थी। भूखे रह लेते थे पर किसी से कुछ मांगते नहीं थे। इस व्रत के कारण उन्हें कई बार भूखे ही रह जाना पड़ता था। लोग उनके पास आते जाते थे, परंतु उनका उद्देश्य बाबा से आशीर्वाद पाना और अपना मतलब सिद्ध करने की बात की और चलते बने। बाबा लोगों के स्वभाव को अच्छी तरह से समझते थे और कई बार उनके आचरण पर हंसने लगते थे। करुणा वत्सल उदार संत स्वभाव के कारण वे यथाशक्ति उनकी मदद ही करते थे। एक बार बाबा को पाँच छह दिन से भोजन नहीं मिला था। भिक्षा मांगने वे जाते नहीं थे और किसी से कुछ मांगने की उनकी आदत नहीं थी। छठवें दिन रामकली नामक एक महिला उनके लिए भोजन लेकर आई और थाल उनके सामने रख दिया। बाबा ने कहा, बेटी सब तो ठीक है ना? आपकी दया चाहिए महाराज, रामकली ने आर्द्र स्वर में कहा। बाबा ने आंखें मूंदी और कुछ देर तक चुपचाप मौन ध्यान लगाए रहे। कुछ देर बाद आंखें खोली और बोले, बेटी सब कुछ जान लिया, तुम्हारे पति की तबीयत बहुत ज़्यादा खराब है, वैद्यों ने मर्ज को लाइलाज करार दे दिया है, है ना? युवती बोली, आप तो अंतर्यामी हैं महाराज, आपसे क्या छिपा हुआ है, अब आप ही सहारा हैं। भोजन तो हो जाएगा बेटी, पर तेरा पति बहुत दुख पा रहा है, उसकी पीड़ा दूर होनी चाहिए, महाराज ने कहा और उठकर झोपड़ी में एक कील से टंगी झोली के पास गए। झोली उतारी और उसमें से एक जड़ी निकालकर वापस यथास्थान बैठ गए। कुछ देर तक उस जड़ी को मुट्ठी में बंद करके कोई मंत्र बुदबुदाते रहे और रामकली को देते हुए कहा, जा इसे अभी पीसकर उसे पिला दे, भगवती की कृपा से सुबह तक ठीक हो जाएगा और कल शाम को तुम दोनों यहाँ मेरे पास आना। रामकली वहां से चल दी। घर आकर देखा तो उसके पति की दशा पहले से भी ज्यादा बिगड़ी हुई थी। आखिरी सांसें गिन रहा था, मुंह से आवाज नहीं निकल रही थी। रामकली ने जल्दी जल्दी जड़ी को पीसा और बड़ी मुश्किल से अपने पति के मुंह में उड़ेला। औषधि कंठ से नीचे पहुंची तो उसने आंखें बंद कर ली। ये क्या, दशा तो और भी ज्यादा बिगड़ती सी प्रतीत हो रही थी। हाथ पांव ठंडे पड़ने लगे। रोगी अचेत हो चुका था, नाड़ी भी डूबती जा रही थी। ये स्थिति कोई एक घंटे तक रही। फिर रोगी की दशा में चमत्कार की तरह सुधार होने लगा। उसने आंखें झपकाई और आंख खोलकर पास खड़े एक व्यक्ति की ओर देखने लगा, जैसे बता रहा हो कि मैं मौत के मुंह से वापस आ गया हूँ। और दूसरे दिन शाम को तो उसने स्वयं पैदल बाबा के टीले तक चलने की इच्छा व्यक्त की।
संबंधियों ने उसके स्वास्थ्य की दुर्बलता को ध्यान में रखते हुए सहारा देकर उसे वहां तक पहुंचाया और butisiddh maharaj के दर्शन कराए। इस तरह की एक नहीं सैकड़ों घटनाएं butisiddh maharaj के संबंध में प्रसिद्ध हैं। उनके पास जो कोई भी अपनी आधि व्याधि लेकर जाता था, उसे वे अपनी एक छोटी सी झोली में से जड़ी बूटी निकाल कर देते थे और वह सेवन करने के पश्चात भला चंगा हो जाता था। इसी कारण उनका butisiddh नाम पड़ गया। असली नाम क्या था किसी को नहीं मालूम। वे अपने पूर्व जीवन के संबंध में किसी को कुछ नहीं बताते थे। बताने की आवश्यकता भी नहीं थी, क्योंकि उन्हें ख्याति प्राप्त करने का कोई चाव नहीं था। जब से उन्होंने घर बार छोड़कर संन्यास लिया और mathura आकर उस टीले पर रहने लगे, तब से वे कहीं नहीं गए। एकमात्र टीले तक ही उन्होंने अपना भौतिक संसार सीमित कर लिया था। उसी टीले पर उनकी गुफा थी, जिसमें घुस जाने के बाद वे हफ्तों तक बाहर नहीं निकलते थे। गुफा में ही समाधि लगाए रहते। बाद में यही टीला गायत्री टीला के नाम से विख्यात हुआ। सिद्धि प्राप्त होने के बाद बाबा ने मौन व्रत ले लिया और मृत्यु पर्यंत मौन ही रहे। उन्होंने अपने आशीर्वाद से कई मरणासन्न व्यक्तियों को पुनर्जीवन प्रदान किया, निसंतानों को संतान दी और धनहीनों को धन लाभ कराया। कहा जा चुका है वे पूरी तरह अपरिग्रही और अकिंचन थे। भौतिक संपदा उनके पास कुछ भी न थी। फिर उन्होंने कई बार ऐसे भंडारे किए जिनमें दस-दस हजार लोगों ने भोजन किया। इस भंडारे के लिए धन की व्यवस्था कहाँ से होती थी, ये किसी को नहीं मालूम। किसी से कुछ याचना करते हुए तो उन्हें किसी ने नहीं देखा। फिर धन का प्रबंध कहाँ से होता था, ये लोगों के लिए रहस्य ही बना रहा। butisiddh maharaj की दिव्य चमत्कारिक क्षमताओं के बारे में अनेक कथाएं प्रसिद्ध हैं। उनकी सिद्धियों और शक्तियों की ख्याति आसपास के सभी क्षेत्रों में फैली थी। महाराज धौलपुर और महाराज alwar उनकी सिद्धियों की चर्चा सुनकर कई बार उनके पास आए थे और उनके दर्शन से लाभान्वित हुए थे। दूर दूर से लोग उनके दर्शनों के लिए आते थे। ऐसे ऐसे सिद्ध संत हमारे देश में हो चुके हैं, जिनके लिए दिल से एक ही प्रार्थना निकलती है कि वो जहाँ कहीं भी हों, हम सभी को आशीर्वाद दें और हम सभी का कल्याण करें। तो अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक करना ना भूलें।